नमस्कार, न्यूज़ आज में आपका स्वागत है और मैं हूँ प्रसन्न शाहणे। सुख का दाता सबका साथी, ऐसा मेरा मध्यप्रदेश है। इसी मध्यप्रदेश के आज स्थापना के बासठ वर्ष पूरे हो रहे हैं। जाहिर सी बात है, जब पड़ाव आया है तो मंजिल भी तक भी पहुंचेंगे। और यही वजह है कि आज जो पड़ाव बासठ साल का आया है, जब बड़े स्तर पर सरकार इसको मना रही है, तो राजनीतिक विश्लेषक और विश्लेषण भी जरूरी हो जाता है कि मध्यप्रदेश ने पिछले बासठ सालों में क्या खोया है और क्या पाया है, कौन सी मंजिलों की सोपान मध्यप्रदेश ने तय किए हैं जो उसको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेंगे। बासठ साल के एक छोटे से इतिहास में मध्यप्रदेश में राजनीतिक दलों ने जो कुछ किया उस उसका लेखा जोखा और उस पर बातचीत कर रहे हैं हमारे दो राजनीतिक विश्लेषक खिलावन चंद्राकर जी और नवीन आनंद जोशी जी। आइए, क्या कुछ खास है इनकी बातचीत में, आप भी सुनिए।
मध्यप्रदेश के स्थापना के आज बासठ वर्ष पूरे हो रहे हैं और हम ये चंद्राकर जी आपसे जानना चाहते हैं, क्या मध्यप्रदेश आज किस हालात में खड़ा है? मध्यप्रदेश का भूतकाल, वर्तमान और भविष्य, इन तीनों विषयों पर आप हमें जानकारी दें।
नवीन जी, सबसे पहले मैं आपको कहना, आपसे चर्चा करना चाहूँगा कि जब पचपन में मध्यप्रदेश, नए मध्यप्रदेश की स्थापना हुई, तब मध्य प्रांत से टूटकर नया नया मध्यप्रदेश बना था और मध्य प्रांत लगभग भारत के एक तिहाई हिस्से का बड़ा प्रांत था, इसलिए विकास की दृष्टि से बहुत वहाँ संभावनाएँ कम थी। जब वैसे भी छोटे राज्य की अवधारणा रहती है जिसमें विकास की संभावनाएँ ज़्यादा बनती है। क्योंकि आज़ादी के तुरंत बाद से विकास का क्रम शुरू हुआ था और आज़ादी के आठ दस साल बाद जब नए मध्यप्रदेश की स्थापना हुई तो बहुत सारी समस्याएँ पूरे प्रांत में बनी हुई थी। सड़कों का बहुत अभाव था, परिवहन के साधन बहुत कम थे, पेयजल की स्थिति बहुत ख़राब थी और अर्थव्यवस्था का मूल तंत्र था उस समय खेती किसानी। लगभग पचासी से नब्बे प्रतिशत जनता जो है खेती पर आश्रित थी। तो सर, सरकार ने, नवीन जी, सरकार ने पूरी तरह से केंद्रित जो है ना खेती के विकास की ओर बढ़ाया और जो उत्पादन बहुत कम हुआ करता था और बहुत पुरानी पद्धति से खेती की जाती थी, उसमें बदलाव की कोशिश की गई और कृषि क्रांति के रूप में उत्पादन बढ़ाने और खेती किसानी की स्थिति को बेहतर करने की कोशिश की गई।
आज इसका इसका मतलब हम ये समझें कि खेती किसानी तब और अब में काफ़ी वृद्धि हुई है और आपका ये मानना है कि तब से लेके अब तक हम खेती में बहुत आगे निकल गए हैं।
निश्चित रूप से नवीन जी, मैं खुद एक कृषक परिवार से छत्तीसगढ़ को बिलोंग करता हूँ और जब हम खेतों में जाते थे तो हम देखते थे कि उत्पादन की, उत्पादन बहुत कम हो पाती थी। जैसे बड़ी मुश्किल से हम धान का उत्पादन एक एकड़ में बारह क्विंटल, दस क्विंटल कर पाते थे। आज वही धान का उत्पादन लगभग लगभग तीन गुना या दो गुना ज़्यादा बढ़ गया है और तीस क्विंटल तक, पच्चीस क्विंटल तक उत्पादन होता है। यही हालत गन्ना का, यही हालत सोयाबीन का। सोयाबीन तो खैर बाद में आई और सोयाबीन क्रांति हुई और कृषि के क्षेत्र में वो भी एक बड़ी क्रांति थी। गेहूँ का, सारे जिनसों का, कृषि उत्पादों का जो है वो उत्पादन बढ़ा है और उससे जो है किसानों के चेहरे में खुशी दिखी है, जो विकास की सतत प्रक्रिया को दर्शाती है। नवीन जी,
इसका मतलब हम ये माने कि खेती तो अपनी जगह है। मैं चंद्राकर जी आपसे जानना चाह रहा हूँ कि मध्यप्रदेश में औद्योगिकीकरण की शुरुआत कब से हुई और आज औद्योगिकीकरण में मध्यप्रदेश किस पायदान पर खड़ा है?
देखिए, आज़ादी के बाद सबसे ज़्यादा ज़रूरत पूरे भारत को थी, वो थी औद्योगिकरण की ओर निरंतर आगे बढ़ने की। और नए मध्यप्रदेश की स्थापना जब सन छप्पन में हुई तो सबसे ज़्यादा तेज़ी से औद्योगिक विकास का क्रम आगे बढ़ने लगा। जैसे भोपाल जो राजधानी में भेल की स्थापना हुई, छत्तीसगढ़ के भिलाई में भिलाई स्टील प्लांट की स्थापना हुई, कोरबा को एक विद्युत उत्पादन का हब बनाया गया। वैसे ही कई छोटे-छोटे औद्योगिक केंद्र विकसित किए गए, धार के पास या भोपाल के पास या रायपुर के पास। इस तरह का एक विकास का, औद्योगिक विकास का क्रम को आगे बढ़ाया गया। बाद में कालांतर में सत्तर, सत्तर के दशक में लगभग लगभग सीमेंट उद्योगों का जाल बिछने लगा, कपड़ा मिलें स्थापित हुई मालवा प्रांत में या ग्वालियर चंबल के क्षेत्र में कपड़ा मिलों की बहुत ज़्यादा स्थापना हुई, गन्ना मिल की स्थापना हुई और लगातार औद्योगिक विकास की दृष्टि से मध्यप्रदेश आगे बढ़ने लगा। नवीन जी,
आज आज आप चंद्राकर जी, आप औद्योगिकीकरण की पुरानी बात कर रहे हैं। मध्यप्रदेश का आज टेक ऑफ करने की स्थिति में है क्या मध्यप्रदेश? अभी रनवे पर दौड़ रहा है, ऐसा हम आपकी बातों से लगता है। क्या मानते हैं आप, टेक ऑफ कब तक कर पाएगा मध्यप्रदेश? इन इकसठ सालों में हो पाया है जो, और अब अगले सालों में कैसे हो पाएगा?
विकास एक सतत प्रक्रिया है। किसी भी क्षेत्र के विकास के लिए कोई उच्चतम बिंदु नहीं होती, लगातार विकास करते रहता है। और इन्हीं विकास के बीच मैं मानता हूँ कि मध्यप्रदेश में औद्योगिक विकास की पर्याप्त संभावनाएँ हैं। वर्तमान सरकार ने भी कुछ समिट आयोजित किए हैं इस दिशा में आगे बढ़ने के लिए। मैं मानता हूँ कि स्टार्टअप योजना है या या स्किल डेवलपमेंट की योजनाएँ लगातार सरकार संचालित कर रही है, लेकिन इसके परिणाम अभी तक सामने नहीं आया है नवीन जी। और यदि सरकार की इच्छा शक्ति बहुत मजबूत रही तो इसके परिणाम भी भविष्य में आएँगे और कुछ औद्योगिक प्रगति में तेजी आएगी।
चंद्राकर जी, आपने औद्योगिकीकरण पर भी हमें अच्छी जानकारी दी है, लेकिन मैं जानना चाह रहा हूँ कि क्या मध्यप्रदेश में आज जैसे कुपोषण की स्थिति है, शिक्षा में हमारे यहाँ उतनी प्रगति नहीं हो पा रही है, स्वास्थ्य की दृष्टि से हम काफ़ी हद तक नीचे गिर, हमारा स्तर नीचे जा रहा है। भोपाल जैसे शहर में बड़े बड़े जहाँ रसूखदार लोग छोटी छोटी बीमारियों से पीड़ित हैं, जैसे डेंगू और ये वायरल, इस तरह की स्थिति और हमारी जन, हमारे देश प्रदेश में कहा जा रहा है कि हम मध्यप्रदेश को आगे की तरफ़ ले जा रहे हैं, मध्यप्रदेश लगातार प्रगति के पथ पर है, लेकिन छोटी बीमारियों का इलाज हमारे मध्यप्रदेश में नहीं हो पा रहा है और ख़ासकर मध्यप्रदेश की राजधानी इससे अछूती नहीं है। अब आपका क्या मानना है कि स्वास्थ्य की दृष्टि से कुपोषण के मामले में, बच्चों के मामले में, शिक्षा के मामले में मध्यप्रदेश की तरक्की, प्रगति कब तक हो पाएगी और कैसे संभव है ये?
आ, मेरा मानना है कि सिर्फ अधोसंरचना का विकास, औद्योगिक विकास, कृषि के क्षेत्र में विकास या आर्थिक क्षेत्र में प्रगति किसी भी प्रांत की प्रगति का सूचक नहीं हो सकता, जब तक कि वहाँ के लोगों की, वहाँ के निवासियों की मूलभूत सुविधाओं को जो है ना विकसित नहीं किया जाए। नवीन जी, आप निश्चित तौर पे आपने केंद्रित किया कि मैं स्वास्थ्य सुविधाओं के बारे में मध्यप्रदेश के आपको बताऊँ। आज ग्रामीण क्षेत्रों में हालत ये है कि अस्पताल तो स्थापित कर दिए गए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर दिया गया है, भवन बना दिया गया है, वहाँ या तो डॉक्टर नहीं है या तो स्टाफ ही नहीं है, और कुछ अस्पताल तो ऐसे हैं जो सिर्फ नर्स और कंपाउंडर के भरोसे चल रहे हैं। ये ग्रामीण क्षेत्रों में नहीं, शहरी क्षेत्रों में भी हम देख रहे हैं कि लगातार यहाँ डॉक्टरों की कमी है। मध्यप्रदेश में, पूरे मध्यप्रदेश में डॉक्टरों की बड़ी संख्या में कमी है और ऐसा सरकार की तरफ से भी कई बार बयान आ चुका है। और जो नए डॉक्टर या विशेषज्ञ तैयार कर रही है सरकार, वो भी निजी प्रैक्टिस की ओर आगे बढ़ रहे हैं। तो सरकारी सुविधाएँ जो है ना, स्वास्थ्य सुविधाएँ, वो विकसित नहीं हो पाई है। कुपोषण का बहुत ज़्यादा मध्यप्रदेश में बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है कुपोषण को लेकर के, और स्वास्थ्य सुविधाएँ तो चरमराई हुई है, इसमें कहने में मुझे कोई शक नहीं है।
तो चंद्राकर जी, आपकी बातों से हम यह समझते हैं कि मध्यप्रदेश में अभी और काम करना बाकी है और नागरिकों को सीधे सरकार के से जुड़ना भी अभी बाकी है।
हाँ, मैं मेरा मानना है अभी तो मैं पेयजल के बारे में भी, बिजली के बारे में भी आपसे चर्चा करना चाहूँगा नवीन जी। आज भी मध्यप्रदेश के कई गाँव ऐसे हैं जहाँ पीने के पानी की मूलभूत सुविधाएँ विकसित नहीं हो पाई है। लोगों को पीने के पानी के लिए सिर में गुंडी रख के, गगरा रख के या कोई पात्र रख के चार चार की तीन तीन किलोमीटर दूर जाना पड़ रहा है पीने के पानी के लिए। और घर के उपयोग के लिए बैलगाड़ी तक में अभी मैंने दो तीन दिन पहले एक अखबार में तस्वीर देखी कि पीने के पानी और घर के उपयोग के पानी के लिए बैलगाड़ियों से दस दस बारह का बारह किलोमीटर जाके लोग पानी ला रहे हैं। गर्मी के दिनों में तो आपने देखा होगा कि नदी को खोद के झीर का पानी पीने के लिए मजबूर होना पड़ता है, जबकि सरकार का मापक है कि हम पीने का शुद्ध पेयजल लोगों को उपलब्ध कराएँ। यही स्थिति बिजली की है। आज 10 से 12 परसेंट गाँव, सुदूर गाँव ऐसे हैं जहाँ बिजली नहीं है, लोगों को बिजली नसीब नहीं हो रही है। आज भी उनके द्वारा केरोसिन जला करके उजाला घरों में किया जाता है नवीन जी। तो हालत ये है तो पर्याप्त विकास की अभी संभावनाएँ हैं और जनता जो है पर्याप्त विकास की संभावनाओं को सरकार के अंदर तलाश रही है और मैं उम्मीद करूँगा कि ये, ये सरकार जो है उनकी इरादों पर, उनके इच्छा शक्ति पर खरा उतरेगी या बेहतर काम करेगी तो जनता का, जनता उन्हें निश्चित तौर पे आने वाले दिनों में भी उनको प्रसाद देगी।
मतलब स्पष्ट है आपका कहना कि अभी जनता को सरकार से जुड़ना और सरकार को जनता से जुड़ना बाकी है।
निश्चित तौर पे जुड़ना बाकी है। सीधे संवाद की स्थिति तो है, लेकिन जब तक आप जनता के मूलभूत सुविधाओं से सरकार को नहीं जोड़ोगे या सरकार जो है उनकी सुविधाओं को को विकसित नहीं करेगी, तब तक जनता का सीधे जुड़ाव सरकार से नहीं हो सकती।
स्वर्णिम मध्यप्रदेश से मेरा मध्यप्रदेश तक हम आ गए हैं। स्वर्णिम मध्यप्रदेश से मेरा मध्यप्रदेश तक हम आ गए हैं, लेकिन अभी भी विकसित मध्यप्रदेश तक पहुँचना बाकी है।
मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए news aaj।